रिवीजन ट्वेंटी के सेशन थ्री को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? स्टॉपेज को छोड़ के, किसको छोड़ के? स्टॉपेज को छोड़ के एक बस एक घंटे में पैंतालीस किलोमीटर जाती है, पैंतालीस किलोमीटर जाती है या छत्तीस किलोमीटर की दूरी तय करती है स्टॉपेज के साथ। स्टॉपेज सही तो छत्तीस किलोमीटर जा रही है, कितना गैप हो रहा है? अगर नहीं जाती तो पैंतालीस जाती और गैप गैप हो जा रहा है ना छत्तीस का, यानी नौ नौ किलोमीटर का गैप हुआ है। नौ किलोमीटर का क्या हुआ है? गैप हुआ है। तो कह रहा है बस एक घंटे में कितने मिनट रुकती है? पैंतालीस किलोमीटर पहले एक घंटे में जाती थी, लेकिन अभी नौ का गैप हो गया ना, तो नौ कितने पे? पैंतालीस पे, यानी one by five. One by five में साठ से मल्टीप्लाई कर दोगे तो बारह मिनट का, बारह मिनट हर स्टॉपेज पे रुक रही है। ये कैसे किया हमने? पैंतालीस सपोज करो ये कॉस्ट प्राइस होता है, ये सेलिंग प्राइस होता, तो पैंतालीस पे की चीज़ छत्तीस में जा रही है, नौ का लॉस हो रहा है, तो नौ का लॉस किस पे हो रहा है? कॉस्ट प्राइस पे ही तो हो रहा है। किस पे? पैंतालीस पे हो रहा है ना। तो वहाँ से पता कर लोगे कि साठ पे कितने का होगा। हम लोग वहाँ सौ पे बताते हैं, यहाँ साठ पे बता रहे हैं कि हर घंटे वो बारह बारह मिनट रुकती होगी। नहीं तो आप स्पीड निकाल लेना, पैंतालीस एक घंटे में पैंतालीस किलोमीटर जाती है तो पैंतालीस किलोमीटर पर आवर स्पीड है उसकी। अब छत्तीस ही जा रही है, छत्तीस ही जा रही है, छत्तीस किलोमीटर, तो नौ छः नौ चौका छत्तीस, नौ पचे पैंतालीस, ये क्या हो गया? टाइम हो गया ना। और इसमें साठ से मल्टीप्लाई कर दो, इतना घंटा हो गया, साठ से मल्टीप्लाई कर दोगे तो मिनट पता चल जाएगा। छत्तीस किलोमीटर जाने में कितना समय लगेगा? नौ चौका छत्तीस, नौ पचे पैंतालीस गुणे, ये इतना आवर है ना, साठ से मल्टीप्लाई कर दो तो मिनट हो जाएगा, बारह पच्चीस सात, बारह चौका अड़तालीस, अड़तालीस मिनट लगेगा। तो बाकी बारह मिनट क्या की होगी? स्टॉपेज पे रुकी होगी। बाकी बारह मिनट क्या होगी? S T O double P A G E, stop P A G E, stoppages है, पेज होता है ना, page, P A G E E और स्टॉपेज, तो इस बारह मिनट स्टॉपेज पे लिखी हुई, ऐसे निकाल लेना। Loosen the purse string, loses loosen the purse string, यानी जेब, जेब का जो स्ट्रिंग है या फिर पर्स का जो स्ट्रिंग है, एक पर्स इसे जेब के सेंस में कहना, उसको लूज करिए यानी खर्च करिए, to increase the money available for the expenditure. जेब खाली करिए, ऐसा बोलते हैं लोग कि जेब खाली करिए या फिर पर्स की जो स्ट्रिंग है उसको लूज करिए, थोड़ा सा पैसा खर्च करिए। तो लूज इन द पर्स का मतलब क्या होगा? To increase the money available for expenditure, खर्च करिए, पैसे के एक्सपेंडिचर को क्या करिए, बढ़ाइए, खर्च को इंक्रीज करिए, जेब को खाली करिए, पर्स की स्ट्रिंग को क्या करिए, लूज करिए, पर्स के स्ट्रिंग को क्या करना है, लूज करना है। तो ये भी लिख लो, P U R S E, purse के स्ट्रिंग को लूज करना, लूजेज द पर्स स्ट्रिंग, इसका मतलब खर्च को बढ़ाइए, खर्च को क्या करिए, बढ़ाइए। Looses the purse string. Comb through, comb through का मतलब क्या हो गया? टू केयरफुली लुक थ्रू। देखो ये लड़की क्या कह रही है, बाल संवार रही है ना, तो शीशे में अपने को, जब लोग बाल झाड़ते हैं तो शीशे में अपने को बहुत ध्यान से देखते हैं ना, अपने को बहुत ध्यान से एनालाइज करते हैं। To carefully look through, comb through का मतलब क्या होगा? टू केयरफुली लुक थ्रू। जब भी आप बाल संवारते होगे तो अपने को बहुत ध्यान से शीशे में देखते होगे ना कि हम कैसे दिख रहे हैं, हमारा बाल किस तरह का होना चाहिए, बड़ा है छोटा है, सेविंग की ज़रूरत है, हेयर कट की ज़रूरत है। तो कम थ्रो का मतलब क्या हो गया? To carefully look through, to carefully what, look through. Comb through का क्या हो गया? To carefully look through. Loud mouth, L O U D, loud mouth, M O U T H, loud mouth यानी काफ़ी तेज आवाज़ में चिल्लाना। देखो ये बहुत तेज आवाज़ में चिल्ला रहा है ना। One who talks boastily, one who talks boastly, B O A S T, boastfully, जो बहुत तेज तेज चिल्लाते हैं ना, उनको क्या कहेंगे, उनका माउथ क्या है, loud, loud mouth. One who talks boastfully. To go bananas, to go bananas, to go bananas का मतलब टू बिकम वेरी एक्साइटेड और angry. Bananas, to become very excited. देखो बंदर को जो बनाना देते होगे, कई बार आप मंदिर वगैरह में जाते होगे, अयोध्या वगैरह, तो वहाँ पे बंदर बहुत सारे घूमते हैं, तो आप उनको मिठाई ले जाओगे चाहे प्रसाद ले जाओगे तो आपके पास आ जाएंगे वे एक्साइट, बहुत एक्साइट होकर। लेकिन अगर आप उनको नहीं दोगे ना तो बहुत तेज गुस्सा होते हैं वो, फिर आपका क्या करते हैं, जो सामान आप लिए होगे, बैग लिए होगे, कपड़े जो पहने होगे, आप उसको खींचने लगेंगे, सब फाड़ने लगेंगे सब, यानी हमला करने लगेंगे सब कि आप जब तक प्रसाद ना दोगे आप आपसे हटेंगे सब नहीं वो। तो वही कहते हैं टू बिकम वेरी एक्साइटेड और angry to go bananas. To go bananas का क्या हो गया, to become very excited, to become very excited और angry, to go bananas, to become very excited और angry, to go bananas, to become very excited और angry.
How time flies, समय कैसे बीत जाता है, कैसे कट जाता है पता नहीं चलता। How time flies. Times seem move quickly, time seems move quickly, समय बहुत तेज यानी बहुत तेज कटता है ना, समय किसी के लिए रुकता नहीं है, तो वही how time flies. Too difficult to pass time, ये भी है, I think ये है too difficult to pass time. To seem to time seem to stay still, ये गलत। A clock going very fast, to time seems to move quickly, ये भी गलत। Difficult to pass time, how time flies. हाँ, जब समय पास करना कठिन होता है, आदमी सोचता है ना कैसे समय पास करे, how time flies, कैसे समय को काटे, how time flies, तो डिफिकल्ट टू पास टाइम हो जाएगा इसका। डिफिकल्ट टू पास टाइम को कहेंगे time, how time flies, how time flies, how time flies का मतलब difficult to pass time, difficult to what pass time. Babe in the woods, जंगल में बेसहारा, babe in the woods, baby है ना, बेबी इन द वुड्स। नहीं, कई लोग छोटे बच्चों को कहीं कूड़ेदान में वगैरह में छोड़ आते हैं, जंगल में छोड़ आते हैं, या फिर कहीं भी, ऐसा तो बहुत लोग न्यूज में सुनते होंगे पहले, तो वही है, बेसहारा कोई है। A young defen defenceless, a young defence, D E F E N S E, defenceless, L E double S, defence में क्या ऐड किया गया, लेस, तो डिफेंसलेस हो गया। A young defenceless, a young defenceless का मतलब क्या हो गया, a babe in the, a baby in the woods. Break in, break in का मतलब तोड़ के अंदर जाना, घर तोड़ के अंदर जाना। Enter a building illegally, illegally जब आप किसी के बिल्डिंग में इंटर होते हो तो उसे क्या बोलेंगे, ब्रेक इन। तो जब भी देखो ब्रेक इन का मतलब क्या हो गया, इन का मतलब इंटर करना, इन, इन what, इन का मतलब कहीं इन हो रहे हो ना, कहीं इंटर कर रहे हो, कहाँ, बिल्डिंग में, और ब्रेक करके इंटर हो रहे हो इसलिए इलीगली इंटर ले रहे हो, तो इंटर बिल्डिंग इलीगली, इसको क्या बोलेंगे, break in. Go off, गो ऑफ का मतलब क्या हो गया? Stop, stop working. Go off का मतलब क्या हो गया? Stop working. Go off का मतलब क्या हो गया? Stop working. Go off, आज ऑफ है, आज छुट्टी है, आज क्या है? छुट्टी है, तो आज जाओ। गो ऑफ नहीं, स्कूल में पहले छुट्टी हो जाया करती थी कि आज आप लोग जाइए, आज छुट्टी है, आज ऑफ है, तो गो ऑफ यानी स्टॉप वर्किंग। तो ये इंपॉर्टेंट ऐड कर लो। गो ऑफ का क्या मतलब हो जाएगा? Stop working. गो ऑफ का हो जाएगा स्टॉप वर्किंग। गो ऑफ यानी स्टॉप वर्किंग। ये पिछले सेशन का था जिसमें मैंने बताया था कि पुल समवन अप का मतलब to criticise someone. Cat's paw का person used as a tool by another. On the moon का मतलब extremely happy. Keep someone in the loop, ये बहुत इंपॉर्टेंट था। Keep someone in the loop का मतलब किसी को सारा इन्फॉर्मेशन दे देना, give them all information. By the same token का मतलब क्या हो गया? By the same way. By the same token का मतलब हो गया by the same way. Next, cold comfort. Cold comfort का मतलब बहुत ही कोल्ड कंफर्ट, यानी किसी को cold shoulder, give someone cold shoulder. एक और स्टेटमेंट आता है, give someone cold shoulder, S O L D, या गिव समवन कोल्ड शोल्डर का मतलब किसी को इग्नोर करना, किसी को क्या करना? Ignore, ignore someone. Ignore someone को क्या कहेंगे? Give someone old shoulder. Cold, cold shoulder का मतलब गिव समवन कोल्ड शोल्डर का मतलब इग्नोर समवन। वैसे ही क्या है? कोल्ड कंफर्ट। कोल्ड कंफर्ट का मतलब वेरी लिटिल सेटिस्फेक्शन, बहुत ही कोल्ड में, देखो बहुत ठंड में इसको थोड़ा बहुत कपड़ा मिला है, तो वेरी कोल्ड कंफर्ट का मतलब बहुत ठंड ज़्यादा है, उसको बहुत कम कपड़ा मिला है, नहीं थोड़ा ही कंफर्ट मिला है, तो वेरी लिटिल सेटिस्फेक्शन, उसे बहुत कम सेटिस्फेक्शन होगी ना, क्योंकि ठंड तो भी, भी लगेगी। कोल्ड कंफर्ट का मतलब क्या हो गया? Very little satisfaction, satisfaction. Cold comfort का हो गया वेरी लिटिल सेटिस्फेक्शन। नेक्स्ट चलते हैं, अगला क्या कह रहा है? गो ऑफ बता दिए थे ना, स्टॉप वर्किंग। गो ऑफ का क्या हो गया? Stop working. फटाफट देख लो जो इंपॉर्टेंट है। जैसे ब्रेक इन का मतलब इलीगली किसी के बिल्डिंग में इंटर हो जाना। बेबी इन द वुड, इसका मतलब डिफेंसलेस पर्सन, डिफेंसलेस पर्सन हो जाएगा ना, बेघ-, बेसहारा।
बेसहारा। How time flies, समय कैसे बीतता है, समय कैसे उड़ता है। How time flies, difficult to pass time है इसका, difficult to what, pass time. How time flies का क्या होगा, डिफिकल्ट टू पास टाइम। ये मत लगा देना इसका, time seems to move quickly, ये नहीं, आप इसको एक जगह लिख लीजिए। How time flies का क्या होगा, difficult to pass time. How how time flies, इसका मतलब होगा difficult to pass, difficult to pass, pass time, time pass करना डिफिकल्ट हो जाए, ठीक है, टाइम पास। उसके बाद क्या है, to go bananas, to become very excited और एंग्री। टू गो बनानास क्या क्या हो गया, टू बिकम वेरी एक्साइटेड और angry, to become very excited और एंग्री। लाउड माउथ का मतलब one who talks boastly, boastfully, one who talks boastfully, one who talks boastfully, one who talks boastfully का क्या हो जाएगा, लाउड माउथ। कम थ्रू का मतलब to, to carefully, to what, carefully look through, to carefully look, look through, इसका क्या होगा, कम थ्रू। कम थ्रू का क्या होगा, to carefully look through. Purse in string को क्या बोलेंगे कि लूज करिए, इस पर्स के स्ट्रिंग को क्या करिए, लूज करिए, यानी खर्च को बढ़ाइए। मेंसुरेशन का फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्या कह रहा है। छः सेंटीमीटर वाले एक समबाहु त्रिभुज के कोने पर एक नियमित षष्ठभुज बनाने के लिए, षष्ठभुज जो भी चीज़ बन रहा है वो रेगुलर हेक्सागोन है ना, देखो लिखा है रेगुलर हेक्सागोन। अब रेगुलर हेक्सागोन आपको बनाना है तो आप कैसे बनाओगे, ये एक ट्रायंगल होगा और हेक्सागोन बनाना है, कुछ इस तरह का हेक्सागोन होता है ना, ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, ये ऐसे बन जाएगा, फिर ये ऐसे बन जाएगा। एक पॉइंट हेक्सागोन का ये, एक ये, एक ये, एक ये, एक ये, एक ये, ये रेगुलर हेक्सागोन हो गया ना। एक दो तीन चार पाँच छः साइड हो गया, ऐसे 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 इसको मिला दिए, चाहे ना मिलाओ ऐसे समझ लो, ठीक है। तो इस तरह से बना रहे हो ना, तो एक ट्रायंगल तो ये हो गया, एक ट्रायंगल ये हो गया, कितने ट्रायंगल्स बन गए इस वैसे तो इसको सेंटर अगर बना दें, जैसे यहाँ बीच में अगर सेंटर मान लो तो एक ट्रायंगल ये, एक ये ट्रायंगल, एक ये, फिर एक ये, एक ये, एक ये, ये सारे ट्रायंगल्स इक्वल है ना। देखो ये भी इक्वल है, ये भी इक्वल है, तो कितने बन गया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ ट्रायंगल मिल रहे हैं कंप्लीट। तो एरिया क्या है, root three by four time side का स्क्वायर, छः गुणे छः, तो दो तीन छः, दो तीन छः। तो क्या पूछ रहा है, एक ट्रायंगल का ना षष्ठभुज का क्षेत्रफल एक दो तीन चार पाँच छः, यही षष्ठभुज है ना। तो इसमें छः ट्रायंगल है, छः की वैल्यू बता दो, नौ की वैल्यू क्या है, इसे काट दो, एक की वैल्यू रूट थ्री है तो छः की वैल्यू छः रूट थ्री। नेक्स्ट, एक त्रिभुज के आंतरिक वृत्त की त्रिज्या आठ सेंटीमीटर है, त्रिभुज के अंदर आंतरिक वृत्त है तो ये delta equal to R S होता है। ये internal in in sir in radius, radius of in circle, radius of in circle. और सर्कम सर्कल के लिए क्या होता है, A B C by four delta, R capital R ये रेडियस ऑफ सर्कम सर्कल होता है, परिवृत्त, परिवृत्त की त्रिज्या, तो ये इन सर्कल हो गया। तो delta equal to R S, S क्या है, सेमी पेरीमीटर है, A plus B plus C by two, semi perimeter. तो ये कितना है, त्रिभुज के आंतरिक वृत्त की त्रिज्या आठ सेंटीमीटर है और इसकी भुजा की लंबाई का योग दे दिया है साठ, ये दे दिया ना, साठ का आधा करोगे तो तीस हो जाएगा। और आंतरिक वृत्त की त्रिज्या दे दिया त्रिभुज का क्षेत्रफल, इसी फॉर्मूले पर अप्लाई करना है। तो आठ गुणे साठ भुजा, लंबी भुजा का, अच्छा इसकी भुजा की लंबाई का योग, भुजा की लंबाई का योग यानी sum of the length of its side, इसका आधा कर दो बस, तीन आठ चौबीस, दो सौ चालीस, डी ऑप्शन। नेक्स्ट, इस तरह के क्वेश्चंस होते हैं, इस तरह क्वेश्चंस में रास्ते का क्षेत्रफल पूछा जाता है। तो इसे निकालने का बेस्ट मेथड क्या है, इसके फॉर्मूले होते हैं, फॉर्मूले पर अप्लाई करिए आंसर आ जाएगा। केस फर्स्ट क्या कहता है, जब आपको अंदर वाला ये एक रेक्टेंगल दे दिया जिसमें अंदर की आपको साइड दे दी है, ये लेंथ हो गया और ये वृत्त हो गया। जब अंदर की साइड दे दे और बीच का आपको पता है कि रास्ते का कितनी है चौड़ाई, कितनी है, एक्स है, एक्स मीटर की क्या है चौड़ाई है, ऐसे कुछ दे दें तो रास्ते का क्षेत्रफल क्या होता है, two X L plus B plus two X.
Two x L plus B plus two x होता है। लेंथ और breadth plus two x, length में भी एक्स टू एक्स ऐड हो रहा है, ब्रेड्थ में भी टू एक्स हो रहा है ना, तो L plus B plus two x हो गया और टू एक्स से मल्टीप्लाई कर देना। जब अंदर वाला दिया था, अब यहाँ बाहर वाला लेंथ दिया है, आयत का बाहर का लेंथ दे दिया है, ये रेक्टेंगल है और पूछ रहा है कि रास्ते का क्षेत्रफल बताओ, ये, ये भी एक्स एरिया, ये भी एक्स ही मीटर का है, चौड़ा कितना है एक्स मीटर। तो यहाँ हो गया two x L plus B minus two x हो जाएगा, क्योंकि यहाँ बाहर वाला दिया है ना, तो आप अंदर जाओ, अंदर माइनस हो जाएगा क्योंकि साइड तो बढ़ गई है, ये पूरा एल है और ये टू एक्स अंदर चला जाएगा ना, वहाँ अंदर वाला दिया था तो इसलिए प्लस हो रहा था, यहाँ बाहर वाला दिया तो इसमें से एक्स कम करोगे ना तो two two x L plus B minus two x. ये केस थ्री लग रहा था इस क्वेश्चन में, जहाँ पे लेंथ दे दिया, विड्थ दे दिया और बीच में ये गैप दे दिया, रास्ते के बीच का गैप कितना है एक्स का। तो यहाँ फार्मूला क्या लगेगा, यहाँ फार्मूला बताइए क्या लगेगा, यहाँ हो जाएगा एक्स, टू एक्स नहीं होगा, एक्स होगा, क्या होगा x L plus B minus x, चूँकि ये बाहर वाला दिया हुआ है ना, देखो ये बाहर वाला दिया है ना, ये लेंथ बाहर वाला है इसलिए यहाँ माइनस लगा। ये माइनस सिर्फ ये बताता है कि बाहर, बाहर का क्या दिया, लेंथ दिया, बाहर की लंबाई या फिर चौड़ाई की गिवन हो तो लगता है, अंदर लाता तो प्लस हो जाता। और बाहर ये, अब ये इस वाले फार्मूला में क्या है, एक्स है, L plus B minus x, बस यही फार्मूला लगे। एक और होता है केस, केस फोर, इसमें क्या होता है, इसमें ये मान लो कि अलग अलग कर दिया गया, ठीक है, ऐसे ये मान लो एक्स लेंथ का है और ये मान लो वाई लेंथ का है। भाई रास्ते की चौड़ाई हो सकती है ना कि बदल दी जाए, ये वाई लेंथ का है और लेंथ आपको पता है, ये, ये एल है और ये बी है। तो अब फार्मूला क्या होगा, अब फार्मूला होगा एल एक्स, एल के साथ क्या है, सॉरी एल के साथ क्या है, एल के साथ वाई है ना, एल के साथ क्या है, यहाँ एल लिख लो, एल के साथ क्या है वाई है और एक्स के साथ क्या है बी है, एक्स के साथ क्या है बी है, एक्स के साथ क्या है बी है ना, तो L Y plus B x minus x Y. देखो वहाँ क्या था, अगर वहाँ मल्टीप्लाई कर देते हम इसको तो L x plus B x हो जाता है, क्योंकि दोनों ही एक्स थे ना, बी के साथ भी एक्स था और एल के साथ भी क्या था एक्स था।
तो यहाँ L X plus B X minus X square था, समझ रहे हो ना। यहाँ क्या हो गया, L Y plus B Y B X minus X Y, ये हो गया रास्ते का क्षेत्रफल। एल वाई क्योंकि एल के साथ वाई है, बी के साथ एक्स है, बी के साथ एक्स है, एल के साथ क्या है, वाई है और माइनस एक्स वाई है। और अगर ऐसे होता, एक बार और हम लिखवा दे रहे हैं कि आपको दोनों ही सेम दे दिया जाता, भाई चौड़ाई भी सेम है, लंबाई भी सेम है, और लेंथ ऑफ ब्रेड्थ पता ही है आपको, एल है ये बी है, दोनों ही के साथ एक्स एक्स है, तो यहाँ होता L X plus B X minus X square. वही वाला फार्मूला, इसमें से एल अगर कॉमन कर लोगे, एक्स कॉमन कर लोगे तो L plus B minus X जो हो जाएगा रास्ते का क्षेत्रफल। तब था जब क्या था, ये रास्ते का जो विड्थ हो ये एक्स यूनिट का ही हो, ठीक है। तो बस यहाँ पे वही फॉर्मूला अप्लाई कर दो। बी के साथ क्या है, लेंथ है नब्बे, नब्बे मीटर, विड्थ चौड़ाई है बयालीस मीटर, मैदान केंद्र से दो रास्ते लंबाई के समानांतर, लंबाई है नब्बे, नब्बे के समानांतर सात है ना, तो नौ नब्बे गुणे लंबाई के समानांतर तो सात है, उल्टा करते हैं क्या, तीन लेते हैं, उल्टा करते हैं, इसे उल्टा लिखो, एल के साथ एक्स लेना और बी के साथ वाई लेना, उल्टा करते हैं, यहाँ उल्टा होता है, ठीक है, उल्टा होता है। जो लंबाई के समानांतर है तो उसको इसके साथ मैच करा देना, एल को एक्स के साथ जोड़ देना, एल को किसके साथ जोड़ोगे, एक्स के साथ, और बी को किसके साथ जोड़ोगे, वाई के साथ, याद रखना उल्टा होता है। तो यहाँ क्या हो गया, देखो यहाँ लंबाई के समानांतर सात है ना, नब्बे का कॉरस्पॉन्डिंग सात है, लेकिन सात नहीं लिया गया, ये नहीं लेंगे, नब्बे के कॉरस्पॉन्डिंग ये ऑपोजिट वाला लेंगे, तीन लेंगे, तीन वाला लेंगे, ठीक है, ये नहीं लेंगे। तो नब्बे गुणे तीन दो सौ सत्तर, बयालीस गुणे सात तो दो सौ सत्तर हो गया, फिर बयालीस गुणे सात करोगे सच्चे होगा अट्ठाईस, दो सौ अस्सी, सात दूना का चौदह, और माइनस तीन गुणे सात करोगे, तीन गुणे सात तो इक्कीस कम कर दोगे तो चौदह है, माइनस सात चार ग्यारह इक्कीस, और सात कम करना है, इसमें से कम कर लो दो सौ तिरसठ हो गया, ऐड कर दो तो तीन यूनिट डिजिट पे तीन आ जाएगा, आठ छः चौदह। अच्छा देखो बोला है रास्ते पच्चीस रुपये पर पर मीटर, पच्चीस से मल्टीप्लाई होगा तो यूनिट डिजिट पे पाँच आएगा, ये क्या है, छः और आठ छः चौदह चार एक दो दो चार एक पाँच, तो पाँच चार नौ तीन, तीन का भी मल्टीपल होना चाहिए, ऑप्शन से चलते हैं, पाँच तो होना ही चाहिए, यूनिट डिजिट पे पाँच होना चाहिए। ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, तीन का मल्टीपल भी होना चाहिए। तो पच्चीस है ना, तो पच्चीस से कट भी रहा है, ठीक ही है, तीन का मल्टीपल होना चाहिए। देखो छः एक सात, देखो तीन है, छः है, सात एक आठ, पाँच तेरह गलत, आठ एक नौ हो गया, सात पाँच बारह हो गया गलत, सिर्फ एक ऑप्शन बचा, आठ एक नौ तीन सात पाँच बारह। देखो ऑप्शन से कितना आसानी से हो गया बिना सॉल्व किए, वही वाला क्वेश्चन है, डी ऑप्शन था इसका। तो यहाँ ऑपोजिट के साथ लेते हैं, नब्बे का लेंगे सात के साथ और बयालीस का लेंगे तीन के साथ, समझ रहे हो, ऑपोजिट्स के साथ लेते हैं। अब बाकी ये बीच वाला क्या हो गया, एक्स वाई एरिया होता है ना, तो थ्री मल्टीप्लाई बाई सेवन हो जाएगा, इसका एरिया क्या हो जाएगा, थ्री मल्टीप्लाई बाई सेवन, इसको घटा देंगे तो रास्ते का क्षेत्रफल निकल जाएगा। तो ये कॉन्सेप्ट यहाँ पे एक बार और मैं लिखवा दे रहा हूँ कि अगर ऐसे आ जाए कि लेंथ के साथ, ये मान लो ये लेंथ है और ये ब्रेड्थ है, ब्रेड्थ के साथ और लेंथ के साथ ये जो रास्ता है, लेंथ के साथ मान लो यहाँ एक्स है और ब्रेड्थ के साथ मान लो वाई है, तो लेंथ का वाई के साथ लोगे, क्रॉस ले जाना, और ब्रेड्थ का एक्स के साथ ले लेना, तो L Y plus B X और माइनस एक्स वाई, ये क्या होगा, रास्ते का क्षेत्रफल। ये क्या निकलता है यहाँ से, रास्ते का क्षेत्रफल, क्रॉस लेते हैं, ये याद रखिएगा, this is very very important, you have to remember कि क्रॉस में निकालते हैं, ऑपोजिट लेते हैं। किसी त्रिभुज में यदि सबसे लंबी भुजा की लंबाई पंद्रह है, दूसरी भुजा की लंबाई बारह है, बारह पंद्रह ट्रिपलेट बनाता है ना, पाँच तीन पंद्रह, अच्छा सबसे लंबे भुजा की लंबाई तो तीन से काट दो ना, पंद्रह बारह, तीन पाँच पंद्रह, तीन चौका बारह, तीन तीन नौ, तीन पाँच चार का भी एक बन सकता है पेयर। यदि उसका परिमाप ये है, परिमाप तो दे ही दिया, बस और आसान कर दिया, A plus B plus C चौंतीस, पंद्रह कम कर दोगे, बारह कम कर दोगे तो बाईस हो जाएगा, पंद्रह कम कर दोगे तो पंद्रह सात बाईस हो जाएगा, सी की वैल्यू सात आ जाएगी। तो एरिया निकालना है तो परिमाप का आधा करते हैं सत्रह, सत्रह का लेंगे एक बार पंद्रह से, एक बार बारह से, एक बार सात से, तो पंद्रह दो सत्रह, बारह पाँच सत्रह, सात दस सत्रह, मल्टीप्लाई में जाएगा ना, और सत्रह के साथ भी मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो अंडर रूट सत्रह तो आ ही जाएगा, भूल जाओ, दस पचे पचास दूना सौ, दस, दस रूट सत्रह आंसर। इसमें क्या करना है, अधिकतम संभव लंबाई याद कीजिए जिसका उपयोग आठ मीटर, पचहत्तर मीटर और इतना मीटर, और अधिकतम संभव लंबाई ज्ञात कीजिए जिसका उपयोग बिल्कुल इतना मीटर, इतना सेंटीमीटर, इतना मीटर, इतना सेंटीमीटर लंबाई मापने के लिए होता है। अच्छा, अधिकतम संभव लंबाई इतने को मापना है, आठ metre, eight point seven five, one point seven five और ट्वेल्व मीटर है ना, तो ट्वेल्व पॉइंट टू ज़ीरो। सौ सेंटीमीटर का एक मीटर होता है ना, इसीलिए देखो दशमलव के दो स्थान डाला गया है, क्योंकि यहाँ जब सौ से डिवाइड करोगे तो सब मीटर में आ जाएगा। ठीक है, यहाँ तो one point seven five metre है ही, बाकी ये भी है सौ से डिवाइड करोगे तो पॉइंट टू जीरो मीटर। तो अधिकतम संभव लंबाई क्या होता है इन सब का एच सी एफ जो इस सब में आ जाए कि एल सी एम होता है, एच सी एफ होता है ना, पाँच सेंटीमीटर वाला ले लो उस सब में आ जाएगा, पाँच का मल्टीपल है ना ऑप्शन, पाँच सौ में आ जाएगा, बीस होगा ही नहीं क्योंकि यहाँ जीरो नहीं है, यहाँ नहीं है, पंद्रह नहीं होगा क्योंकि पाँच तीन है, सात पाँच बारह एक तेरह, ये तीन का मल्टीपल नहीं है तो पंद्रह भी गलत हो गया। पंद्रह में पाँच और तीन है ना, ये तीन का मल्टीपल नहीं है, this is not multiple of three, और दस भी नहीं होगा, सिर्फ एक ऑप्शन हो गया पाँच। एच सी एफ लेना था वैसा, ऑप्शन से हम चले गए। ये भी अधिकतम संभव लंबाई बोल रहा है पंद्रह फीट, बारह फीट, नौ इंच, तो बारह इंच का एक फुट होता है ना, बारह inch equal to one feet, ऐसे लिखो, बारह inch equal to one feet, इसको भी हिंदी में लिख लो फीट, तो वन बाई ट्वेल्व हो जाएगा, तो नाइन, नाइन बाई ट्वेल्व हो जाएगा फीट। फिर सोलह तीन बटा बारह फीट, फीट ऐसे लिखते हैं, और ये तेईस वन बाई टू फीट हो जाएगा, तो तेईस पॉइंट फाइव ये हो गया। यहाँ क्या हो गया, तीन चौका बारह पॉइंट टू फाइव, तीन तिरी का नौ, तीन चौका बारह, पच्चीस तीन पचहत्तर पॉइंट सेवन फाइव। अब इन सबको बताओ क्या होगा, तीन से कट रहा है, तीन दो पाँच पाँच दस, तीन से नहीं कट रहा है, तीन से कहाँ कट रहा है, ठीक है, तीन दो पाँच तेईस था ना, छः फीट था ना, तो one by two point five हो गया, तो तीन दो पाँच पाँच दस, ये तो तीन से नहीं कट रहा है। अधिकतम संभव लंबाई पूछ रहा है, एच सी एफ वैसे इन सब का लेना था, तीन पास करो फिर हम इसको कराते हैं, तो वो चार तो बिल्कुल ही नहीं होगा, तेईस दशमलव छः फीट बिल्कुल नहीं होगा क्योंकि ये सब छोटी हैं, और ये तेईस दशमलव छः फीट नहीं हो सकता है ना, क्योंकि फिर छः ये पॉइंट फाइव है तो ये तो गलत। बारह फीट तीन इंच तो बारह फीट तीन इंच करोगे तो तीन चौका बारह ऐसे करोगे one by twelve point two five तो ट्वेल्व पॉइंट टू फाइव ये सब आएगा इसमें। बारह दूना चौबीस, पच्चीस दूना पचास, कहाँ होगा? इसका मल्टीपल नहीं ना है एच सी एफ़ चाहिए। तीन ही होगा। हम एक बार इसको बता दे रहे हैं, तेईस दशमलव छः फीट था ना, बारह इंच का एक फीट होता है तो वन बाई टू हो गया, पॉइंट फाइव हो गया। तो पाँच तीन आठ, तीन दो पाँच पाँच दस, ये तीन से कट नहीं रहा, तीन इंच है। बस कोई ऑप्शन नहीं है, चूँकि ऑप्शन एलिमिनेट किया तो कोई एक ऑप्शन तो होगा ही। हम इसको एक बार और अच्छे से कॉन्सेप्चुअली दूसरे वे में चलाते हैं, इस पहले आगे चलते हैं। कह रहे लंबाई उसकी चौड़ाई की तिगुना है, यदि लंबाई में सात कम कर दिया, चौड़ाई में सात बढ़ा दिया जाए तो इसका क्षेत्रफल इक्कीस से बढ़ जाता है। आयत की प्रारंभिक लंबाई बताइए, ये तो बेसिक से कर लो, हमने बोला ना बेसिक से कर लो। एक्स लंबाई का तिगुना है, लंबाई चौड़ाई का तिगुना है ना, ऑफकोर्स आयत है तो लंबाई तो ज़्यादा ही होगी, लेंथ ग्रेटर देन विड्थ होगा। तो तिगुना लंबाई में सात कम कर दियो, थ्री एक्स माइनस सेवन चौड़ाई में सात बढ़ा दियो, जब एरिया है पुराने एरिया से बढ़ गया, पुरानी एरिया क्या थी, एक्स थ्री एक्स स्क्वायर था, ये इक्कीस हो गया। पुराना एरिया क्या है, थ्री एक्स स्क्वायर बढ़ गया है ना, इसीलिए बाद वाले में से पहले वाले को घटाएं। तो बस अब यहाँ से थ्री एक्स स्क्वायर मल्टीप्लाई का घट जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा, यहाँ सत्तर के इक्कीस एक्स और यहाँ minus seven x minus forty nine equal to इक्कीस, सात से सब काट दो, सत्तर के इक्कीस माइनस एक्स माइनस सात सत्ते उनचास, सत्तर के इक्कीस इक्वल टू तीन, सात तीन दस, एक्स की वैल्यू पाँच, पाँच आ गई। आयत की प्रारंभिक लंबाई क्या थी, पाँच थी पंद्रह। एक त्रिभुज की भुजा पाँच बारह तेरह, ये पाइथागोरन ट्रिपलेट है, पाँच बारह तेरह के साथ ट्रिपलेट बनता है। क्या कह रहा है, त्रिभुज की भुजाओं के मध्य बिंदु को मिलाने से, किसी भी त्रिभुज के भुजाओं के मध्य बिंदु से बनाने से जो त्रिभुज बनता है, त्रिभुज के भुजाओं के मध्य बिंदु से मिलाने से जो त्रिभुज बनता है, एक दो तीन चार, पुराने त्रिभुज का वन फोर्थ होता है ये एरिया, क्योंकि चार इक्वल भाग में बांटता है। ये आप डायरेक्ट, क्योंकि रेगुलर रेगुलर बनेगा ना, ये रेगुलर इमेज वो होगा, फिगर होगा, वन फोर्थ होता है, ये प्रॉपर्टी भी होती है, one fourth of the main triangle area. Main triangle कितना हो गया, छः पाँच तीस, तीस का एक बटा चार, सात पाँच पैंतीस, यही हो गया ना, सच्चा होगा अट्ठाईस। त्रिभुज की दो बराबर भुजाएं, किसी त्रिभुज, एक त्रिभुज की दो बराबर भुजाएं हैं, दो बराबर भुजाएं हैं, यानी ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है।
इक्विलेटरल नहीं बाईलेटरल ट्रायंगल है ना, समद्विबाहु त्रिभुज है जिसकी दो भुजाएँ बराबर हैं, ये और ये। लेंथ दिया है, यदि त्रिभुज की परिधि चौदह इकाई है, यानी टू ए प्लस बी की वैल्यू चौदह है, परिधि मतलब परिमाप, त्रिभुज का क्षेत्रफल बताओ। तो इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया कितना निकालते हैं, यहाँ से परपेंडिकुलर ड्रॉप करोगे ना तो ये भी आधा आधा में ब्रेक करता है। इक्विलेटरल ट्रायंगल की प्रॉपर्टी है, ये आधा आधा में ब्रेक करता है। तो बी है ना, तो एक बटा दो आधार कितना है बी और ऊंचाई कितना है ये बस आप निकाल लेना, क्योंकि ये परपेंडिकुलर जब ड्रॉ करोगे तो पाइथागोरियन ट्रिपलेट पाइथागोरियन से फिर बनेगा। तीसरी भुजा और तीसरी भुजा इनमें किसी भी भुजा का इतना गुना है, दो भुजाएँ बराबर हैं और तीसरी भुजा इनमें से किसी भी भुजा का 1.5 गुना है, चाहिए हो चाहिए हो, इसका 1.5 गुना है। तो बी क्या है 1.5 ए है। तो ये क्या हो गया, यहाँ से ऐड कर लो पहले, तो three A three point five, तो ए की वैल्यू क्या हो गई, पाँच दूना दस, पाँच सात है, पाँच गुणे सात है ना, तो पाँच से काट दिए दो बार में, सात से काट दिए दो बार में, ए की वैल्यू क्या हो गई चार। बस एरिया निकाल दो, ये चार है और चार का वन पॉइंट फाइव पंद्रह चौका साठ, ये छः है, तो चार छः के साथ क्या ट्रिपलेट बनेगा, दो दो चार, दो तीन छः, ये तो कम हो जा रहा है भाई। तीसरी भुजा इसकी अन्य दो भुजाओं से की वन पॉइंट फाइव टाइम्स है, ठीक है। तो ये, ये कितना हो गया, ये तीन, ये पूरा छः है ना, ये पूरा छः है, तो ये तीन हो गया। तो फिर यहाँ सोलह में से नौ गया सात, ये छः का आधा आधा ब्रेक करोगे तो ये तीन हो जाएगा, ये तीन हो जाएगा। तो सोलह में से थ्री का स्क्वायर नौ गया सात, तो रूट सेवन हो गया ना। तो एक बटा दो आधार कितना है छः और रूट सेवन ये ऊंचाई हो गया, तो ये टोटल लेंथ हो गया, त्रिभुज का एरिया निकल गया, बस यही हो गया थ्री रूट सेवन। छायांकित भाग का क्षेत्रफल बताइए, इसका लेंथ दिया है, एसी का लेंथ टोटल दे दिया नाइन्टी, तो एसी दे दिया है नाइन्टी और फिर ये एक ट्रायंगल बना दिया इसमें से इस तरह का, जिसमें ये बीच वाला ये, ये, ये तो टोटल कितना होगा नाइन्टी होना चाहिए ना। अच्छा यहाँ ऐसे है, यहाँ ये छोड़ा हुआ है कुछ ऐसे है, ये, ये दस है दे दिया है, हाँ ईडी दस है, ये अस्सी हो गया, ये ट्रेपेजियम हो गया ना, sum of parallel side multiply by height. छायांकित भाग इसका एरिया बताना और इसका तो एक ट्रायंगल हो गया ये, इसका एरिया बताना एक बटा दो, आधार कितना है नहीं पता है, ऊंचाई कितना है पता है, ये आधार कितना है ये कैसे बताओगे, ये दस है, कुछ तो और देना चाहिए।
अच्छा ये अस्सी है, ठीक, ये तो समझ में आ रहा है। A F equal to C D equal to बीस, A F equal to C D equal to बीस, तो ये बीस है, ये ये पूरा नब्बे है। टोटल का एरिया कितना हो गया? टोटल का एरिया नौ दूना अट्ठारह, अट्ठारह सौ हो गया। एक एरिया एक एरिया, ये दो एरिया हो गया, ठीक है। ये अस्सी है, ये कितना है पैरेलल साइड, ये दस है, और ये यहाँ से यहाँ तक का नहीं पता है ना, बीच का पता है, तो दस माइनस कुछ और चाहिए। अच्छा हाँ ये पता है बीस, एक बटा दो आधार गुणे ऊंचाई, ये परपेंडिकुलर ड्रॉ करोगे तो ये बीस हो जाएगा ना, तो आठ दूना का सोलह, ये पूरा एरिया कितना हो निकल, आठ दूना का सोलह, ये अस्सी है ना। देखो इस ट्रायंगल में ये अस्सी है, ये ऊंचाई बीस है, तो अस्सी कर दोगे तो दस आठ सौ हो गया, बस ये घटा दोगे तो निकल जाएगा, आठ सौ कम कर दो एक हज़ार हो गया। यहाँ पे निकालना नहीं था क्योंकि आपको साइड की जानकारी नहीं थी। जब साइड की जानकारी ना हो तो बस इतना याद रखो कि हम क्या घटा दे तो ये आ जाए। हमने देखा कि यहाँ पे परपेंडिकुलर जब भी किसी ट्रायंगल के एरिया निकालना होता है हमको क्या चाहिए होता है, एक हाइट चाहिए होती है और बेस चाहिए होता है। बेस यहाँ दिया था, हाइट बस पता चल जाता, फट से दिमाग जाना चाहिए कि हाइट चाहिए। एक घन का सबसे लंबा विकर्ण इतना है, उसका आयतन क्या होगा? विकर्ण क्या होता है, घन है, तो ए क्यू साइड ए है तो A Q plus A Q, देखो किसी घन की साइड ए है तो एरिया क्या होता है, रूट विकर्ण क्या होता है, रूट थ्री ए होता है। कैसा, ये ए है और ये ए है, तो ये कितना होगा, रूट टू है, ये रूट टू ए है, ये ए है, और ये पूरा नाइन्टी डिग्री इसके साथ बनाता होगा, तो ये कितना हो गया, रूट थ्री हो गया, क्योंकि फोर और एक फाइव, ये फोर कैसे हो जाएगा, रूट का स्क्वायर टू होता है ना, रूट टू का स्क्वायर, ये रूट टू का स्क्वायर टू हो जाएगा, वन थ्री रूट थ्री ए हो जाएगा, रूट थ्री ए की वैल्यू दे दिया है, तीन से कटता भी होगा, तीन एक में तीन, तीन चौका बारह, तीन चौका बारह, this multiply by root three, तो ए की वैल्यू बारह हो गई। घन का आयतन कितना हो गया, बारह का गुणे बारह गुणे बारह, बारह का क्यूब क्या होता है, वन सेवन टू एट। अच्छा किसी को नहीं पता होता क्यूब, तो ये एक ये ऑप्शन गलत, ये ऑप्शन सही और ये ऑप्शन गलत। अब देखो बारह है तो इसमें चार भी है, इसमें तीन भी है, ठीक है, इसमें भी चार है और इसमें भी क्या है, तीन है, चार तीन दोनों है ना इसमें, ठीक है, तीन से कटना चाहिए ना, सात दो नौ आठ एक नौ कट रहा है, नौ कट रहा है, आठ एक नौ कट रहा है, ये तीन से नहीं कट रहा है, सिर्फ तीन का मल्टीपल चेक कर देने से आंसर मिल गया। ए इकाई भुजा वाले समबाहु त्रिभुज को एक नियमित षष्ठभुज हेक्सागोन, कोई भी अभी बताया था ना पहला वाला क्वेश्चन में वही था, हेक्सागोन बनाना है, कैसे बनाओगे? एक दो तीन चार, हेक्सागोन का पहले एक साइड से इमेज बना लो, एक दो तीन चार पाँच छः, हो गया ना। ऐसा ही इमेज बनाना होगा, तो इस तरह का फॉर्मेट होना चाहिए ना, इस तरह का होना चाहिए। ऐसे बना लो, एक ये, एक ये, एक ये, एक ये, फिर एक ऐसे, एक ऐसे, ऐसे बना लिए। अब इसको कैसे मिलाओगे, हमको पता होता है सेंटर को एक बना लेते हैं, ऐसे ऐसे कर लिए, ट्रायंगल बनते गया, हेक्सागोन बन गया ना। एक, एक ट्रायंगल ये हो गया, एक ट्रायंगल ये हो गया, एक ये हो गया, कितने ट्रायंगल हो गए? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ ट्रायंगल हो गए। नौ ट्रायंगल का एरिया क्या है, साइड दिया है ना, तो root three by four time side हो गया ए स्क्वायर। हमको बोलना है षष्ठभुज का क्षेत्रफल एक दो तीन चार पाँच छः होता है ना, तो छः की वैल्यू बताना, तो नौ की वैल्यू ये है, ए स्क्वायर हो गया ना, ये नौ की वैल्यू है, हमको छः की वैल्यू बतानी, तो नौ यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा, छः ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तीन तीन नौ, तीन दो छः, दो से ये कट गया, रूट थ्री से A square by two root three answer. Regular थी ना, इसलिए सब साइड भी रेगुलर होगा। उस त्रिभुज का क्षेत्रफल जिसका ये बेस है, इसका सम करो तो तेरह चौदह और पंद्रह का सम करके आधा करना है, ये सेमी पेरीमीटर मिल जाएगा। तो एक एक दो एक तीन, तीस का आधा पंद्रह प्लस चार तीन सात पाँच बारह का आधा छः, पंद्रह छः इक्कीस हो गया ना। कैसे निकालना है देखें ना, इसलिए किया गया ना ताकि हमको घटाना आसान हो जाए। पंद्रह छः इक्कीस, मैंने एक बार सम करके लिख भी लिया, S S minus A, Heron formula S minus B S minus C, ये अंडर रूट त्रिभुज का क्या मिल जाएगा एरिया। एस की वैल्यू क्या है इक्कीस है ना, इक्कीस में से इसको कम करोगे तो आठ तीन ग्यारह, पहले तो इक्कीस लिख लो, आठ तीन ग्यारह आठ, फिर सात और फिर छः, तो सात सात निकल गया, तीन बचा है यहाँ से, ये सात कैंसिल कर दो, तीन तीन दूना छः, ये तीन निकल, सॉरी ये दो है ना, तीन निकल गया, दो आठ सोलह, चार निकल गया, सत्रह के इक्कीस चौक चौरासी। अच्छा किसी को नहीं पता कैसे करे सर, इतने पे तो हो गया। तो आप इतना बताओ, तीन तो निकलता होगा नहीं यहाँ से, तीन सात इक्कीस से तीन निकलता होगा, तीन का मल्टीपल छः चार दस ये भी नहीं है, सात चार ग्यारह ये भी नहीं है, नौ चार तेरह ये भी नहीं है, आठ चार बारह, सिर्फ एक ऑप्शन है। तो तीन के मल्टीपल से बहुत जगह आप निकाल सकते हो आंसर। एक नया ठोस बनाने के लिए इतना फोर्टीन नाइन्टी सिक्स किसका क्यूब है बताओ, सिक्सटीन का क्यूब है ये, सिक्सटीन का जब क्यूब करोगे ना तो फोर्टीन नाइन्टी सिक्स आ जाएगा। वाले तीन घनों को के सिरों से दूसरे, अच्छा तीन घन बनाया है, एक ये, फिर एक ये और एक ये। अब देखो कमाल की बात क्या है, तो ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल नए ठोस का, अब ये सिक्सटीन इतना तो पता चल गया ना कि घन है, एक नया ठोस बनाने के लिए इतना सेंटीमीटर आयतन आयन ले तीन घन, तो एक घन की साइड निकल गई ना सोलह, सोलह सेंटीमीटर, ये एक घन की साइड हो गई। इसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल चाहिए। देखो जब ये बना है तो इसमें क्या इमेज बना लो फटाक से, बनाना होगा इमेज तो कैसे बनाओगे, ऐसे बनाओगे ना, ये एक इमेज ये दो इमेज ऐसे करोगे, फिर ऐसे ऐसे ऐसे, तीसरा घन कुछ इस तरह से। तो एक चीज़ तो ये ढक दिया होगा, एक सिर, एक सरफेस, एक सरफेस ये ढक दिया होगा, दो सरफेस तो ढक दिए गए, और क्या ढक दिया गया, देखो एक सरफेस यहाँ से ढक दिया, एक सरफेस यहाँ से ढक दिया, और कहीं सरफेस ढका गया है नहीं ना ढका गया, बस। तो एक घन में कितने सरफेस होते हैं, टोटल छः सरफेस होते हैं ना, एक घन में टोटल कितने सरफेस होते हैं, छः सरफेस होते हैं। एक ढक दिए तो पाँच बचा इसमें, इसमें एक ढक दिए तो पाँच बचा, बीच वाले का तो दोनों ढका दिया गया ना, एक ये भी ढक दिया गया, एक ये भी ढक दिया गया, बीच वाले का दोनों ढक दिया गया। या फिर ऐसे जोड़ लो, ये एक सरफेस ढक दिए, एक दूसरा सरफेस ढक दिए, बाकी कितने सरफेस बचे। आप फिर आपको प्रॉब्लम होगी जोड़ने में। देखो एक दो तीन, तीन ऊपर तीन नीचे छः, फिर एक दो दो आठ, फिर ये सामने सामने वाले दो दस, एक दो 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 चार दो छः, तो छः छः बारह दो चौदह, टोटल चौदह सरफेस ऐसे हैं जो बचे हैं। तो बस देखो वही चौदह गुणे और सोलह का स्क्वायर कर दोगे एरिया मिल जाएगा टू फिफ्टी सिक्स। तो चौदह गुणे सोलह का स्क्वायर टू फिफ्टी सिक्स होता है। यूनिट डिजिट क्या आ गए, छः चौका चौबीस, यूनिट डिजिट पे चार आना चाहिए, सिर्फ एक ऑप्शन में है, यूनिट डिजिट से हो गया।
ठीक है, अब देखो एक तरीका ये था कि आप जोड़ दिए, लेकिन कई बार आप विजुअलाइज करने में प्रॉब्लम होती है, तो आप ऐसे घन बनाना और उसके बाद देखना घन इस पूरे वाले घन का एक पोर्शन घटाया ना तो ये पाँच, इसका कौन सा दो दो पोर्शन ढक गया ना तो ये चार और इसका पाँच, ऐसे। अब इन सबको जोड़ दोगे तो भी चौदह आ जाएगा, इन सबको जोड़ दोगे तो भी क्या आ जाएगा, चौदह आ जाएगा। तो एक तरीका ये कि आप ऐसे भी कर लो कि इसका पाँच ढका, इसका चार ढका, इसका पाँच ढका, इन सबको जोड़ देने के बाद चौदह आ जाएगा। और उसके बाद चौदह गुणे साइड का ये लेंथ ले लेना, साइड का स्क्वायर। नेक्स्ट क्या कह रहा है, यदि किसी घन की प्रत्येक भुजा को पंद्रह सेंटीमीटर बढ़ा दिया जाए तो घन का आयतन कितना बढ़ जाएगा। पंद्रह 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 करके लोगे तो पहले तो पंद्रह पंद्रह और पंद्रह, इन दो का निकालो, पंद्रह पंद्रह तीस, पंद्रह पंद्रह या दो सौ पच्चीस, बत्तीस दशमलव दो पाँच। फिर इसका इसके साथ ले लो तो पंद्रह बारह सैंतालीस, forty seven point two five, और फिर इसमें मल्टीप्लाई करोगे बत्तीस दशमलव दो पाँच गुणे पंद्रह बटा सौ, तो पाँच तीन पंद्रह, पाँच भी सही है सौ, पाँच चौका बीस, पाँच छक्का तीस, पाँच चौका बीस, पाँच पचे पच्चीस दशमलव दो स्थान पे। अब इसको काट दो तो चार एक में चार, एक कम करोगे तो इसमें फोर्टी सिक्स और चार एक में चार, दो चार छक्का चौबीस, ठीक है, चार एक में चार, और ये टू पॉइंट ये पच्चीस है ना, इसमें से इकसठ कम करोगे तो एक और ले लो, तो वन टू फाइव में से इकसठ कम कर दो तो चार छः सिक्सटी फोर, तो forty five point six four answer आना चाहिए। समझे ना कैसे घटाएं। अच्छा अच्छा ऐड करना था ना, सॉरी ऐड करना था, तो सैंतालीस से तो बड़ी ही वैल्यू होगी ना, कोई वैल्यू सैंतालीस से बड़ी नहीं है, सिर्फ एक ही वैल्यू। यहाँ ऐड करना था, जब मल्टीप्लाई करके ऐड करोगे तो पाँच तीन था ना, तीन से भी मल्टीप्लाई हम नहीं किए थे, देखो यहाँ तीन से मल्टीप्लाई छूट गया था, तीन के में तीन तो सैंतालीस तीन तीस हो जाएगा, तो फिफ्टी टू के पास नंबर आएगा। चलो इतना ही रहने देते हैं, बाकी क्वेश्चन को आगे के सेशन में करेंगे।